हेलो बच्चों, कैसे हो बेटा? एक्साइटेड हो? फर्स्ट लेक्चर है आज जो हम Abhiyaan Batch यहाँ पे रन कर रहे हैं, उस Abhiyaan Batch का आज से हम अभियान शुरू करने वाले हैं। तो लेक्चर तो एक्साइटिंग होगा, लेक्चर तो बहुत ही बेसिक होने वाला है आज, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें आप लोगों के लिए नई होगी, जो भी मराठी मीडियम से आए हैं या फिर कोई सेमी इंग्लिश मीडियम से आया होगा उनके लिए शायद ये दिक्कत वाला लेक्चर हो, लेकिन याद रखना आज हम इस लेक्चर में दो तीन लैंग्वेज यूज़ करने वाले हैं। हम मराठी भी यूज़ करेंगे, हम हिंदी भी यूज़ करेंगे, हम इंग्लिश भी यूज़ करेंगे, ठीक है। एक्साइटेड हो? तो कुर्सी की पेटी बांधना बेटा, आज से हम फिजिक्स का फर्स्ट चैप्टर शुरू करने वाले हैं, that is units and measurement. Okay, तो ये अपना फर्स्ट चैप्टर रहेगा। अब इस चैप्टर में हम क्या-क्या देखने वाले हैं वो समझ लेना। सबसे पहले आज का टारगेट क्या रहेगा, what we are going to cover in this chapter और इन दिस लेक्चर, तो ये समझ लेना। तो सबसे पहले देखना, हम यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे कि फिजिकल क्वांटिटीज, फिजिकल क्वांटिटीज का मतलब क्या होता है, कौन से कौन से फिजिकल क्वांटिटीज होती है, किस तरह से होती है, वो सारी चीजें हम देखेंगे। उसके बाद हम इन फिजिकल क्वांटिटीज को क्लासिफाई करने वाले हैं फंडामेंटल एंड डिराइव्ड क्वांटिटीज में। तो दूसरा पार्ट रहेगा classification of the physical quantity, जो कि हम साइंस में, जब मैं साइंस के बारे में बात करता हूँ, फिजिक्स रहेगा, केमिस्ट्री रहेगा, बायोलॉजी जहाँ पे जूलॉजी, बॉटनी, ये सारी चीजें हैं, वहां पे हम ये सारी चीजें यूज करने वाले। ओके, उसके बाद रहेगा एसआई सिस्टम, मतलब हम इन क्वांटिटीज के लिए एक सिस्टम यूज करते हैं। अर्लियर, अ, 1960 से पहले हम बहुत अलग-अलग सिस्टम यूज करते थे, उसके बाद रिवीजन हो चुका है। रिवीजन होने के बाद तब से हम एसआई सिस्टम फॉलो करते हैं, ठीक है। एसआई सिस्टम मतलब सिस्टम इंटरनेशनल होता है, जो कि इंटरनेशनली अडॉप्टेड है। ओके, ठीक। Then what are the conventions which we are going to use in the SI units और द एसआई सिस्टम। तो एसआई सिस्टम के कन्वेंशन हम यूज करने की कोशिश करेंगे और लास्ट में हम देखेंगे कि measurement of large distance, mass and time. तो देखना मास और टाइम ये जो रहेगा तो ये थोड़ा सा प्रैक्टिकल वे होता है to measure the mass and time. तो आज थ्योरेटिकली हम मोस्टली कॉन्सेंट्रेट करेंगे मेजरमेंट ऑफ लार्ज डिस्टेंस, जहां पे हम यूज करेंगे पैरेलैक्स मेथड। ओके, ठीक है। तो ये है आज के हमारे टारगेट। तो ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, we will start with the lecture. तो देखना, तो सबसे पहले एक फिजिकल क्वांटिटी, फिजिकल क्वांटिटी का डेफिनेशन मुझे पता होना चाहिए। क्या होता है physical quantity? A quantity which can be measured and by which various physical happenings can be explained and expressed in the form of laws is called as a physical quantity. तो देखना यहाँ पे क्या-क्या हो रहा है। तो फिजिकल क्वांटिटी का मतलब क्या होता है, हम उसे मेजर कर सकते हैं, ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है, अगर कोई क्वांटिटी हम मेजर ही नहीं कर पा रहे तो उसे हम फिजिकल क्वांटिटी नहीं कहते। तो एक चीज याद रखना, क्वांटिटी जिसे हम मेजर कर सकते हैं और जिसका यूज करके हमारे सराउंडिंग में जो कुछ भी हो रहा है, दैट इज फिजिकल हैपनिंग्स, हम उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। ओके, क्वांटिटी, फिजिकल क्वांटिटी क्या होता है? जिसको हम मेजर कर सकते हैं, जिसका यूज करके हमारे आजू बाजू या फिर सराउंडिंग में जो भी कुछ हो रहा है उसको हम एक्सप्लेन कर सकते हैं, उसको बाद में हम एक्सप्रेस कर देंगे अलग अलग लॉज में, उसे कहा जाता है फिजिकल क्वांटिटी, उसे कहा जाता है फिजिकल क्वांटिटी। तो यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे देखना, लेंथ है, मास है, टाइम है, फोर्स है। तो अब देखना, मैं फोर्स वाला एग्जांपल ले लेता हूँ। फोर्स, अगर मैं किसी ऑब्जेक्ट को एक जगह से उठा के दूसरे जगह पे रख रहा हूँ तो मैं यहाँ पे क्या लगा रहा हूँ? मैं यहाँ पे फोर्स लगा रहा हूँ, बराबर। तो फोर्स मैं मेजर कर सकता हूँ, अलग अलग इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उसके लिए, हम उसके डिटेल में अभी नहीं जाने वाले। तो फोर्स हम मेजर कर सकते हैं। अब ऑब्जेक्ट का मोशन हुआ तो ये क्या हो रहा है? फिजिकल हैपनिंग। तो देखना यहाँ पे एक ब्लॉक है, इस ब्लॉक को मैं फोर्स लगा रहा हूँ, तो फोर्स लगाने के बाद ब्लॉक अपना जगह छोड़ने वाला है, ब्लॉक यहाँ पे आके रुकेगा। तो मतलब क्या हुआ, इस ब्लॉक ने कुछ डिस्टेंस कवर कर लिया, कुछ डिस्टेंस कवर कर लिया, कुछ वेलोसिटी थी उसके पास, तो ये होगा मेरा फिजिकल हैपनिंग। और इसे ही मैं एक्सप्रेस कर सकता हूँ लॉ में। तो हमें पता है Newton second law of motion, force is equal to mass into acceleration, force is equal to mass into acceleration. अगर मुझे इसका मास पता हो, मेरे पास फोर्स भी है, तो मैं इस ब्लॉक का एक्सेलरेशन निकाल सकता हूं। मतलब ये कितने जोर से आगे बढ़ा है, एक्सेलरेशन मतलब क्या होगा, ये कितने जोर से आगे बढ़ा है। ओके, ठीक है, तो ये होता है physical quantity. Always remember, physical quantity का मतलब क्या है? The quantity which can be measured and by which various physical happenings can be explained and expressed in the form of laws is called as a physical quantity. Okay बच्चा, ठीक है, आई होप ये समझ में आया हो अच्छी तरह से definition. Next part is the what are the different types of physical quantity. ये सारी चीजें हमें पता है जो हमने अभी एट नाइन टेंथ में पढ़ी थी। ओके, तो देखना रेशो वाला थोड़ा सा बाद में देख लेते हैं, लेकिन हमें ये दो चीजें पता है, स्केलार क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटी, ये चीजें हमने सुनी है। ओके, स्केलार क्वांटिटी मतलब ये ऐसे क्वांटिटीज होते हैं जिनको एक्सप्रेस करने के लिए सिर्फ मैग्नीट्यूड की जरूरत होती है। ओके, स्केलार क्वांटिटी का मतलब क्या होता है, जिनको एक्सप्रेस करने के लिए सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड की जरूरत होती है। ठीक, और वेक्टर क्वांटिटी क्या होती है, ये ऐसे क्वांटिटीज है जिनको एक्सप्रेस करने के लिए मैग्नीट्यूड भी चाहिए और डायरेक्शन भी चाहिए। तो यहाँ पे दो चीजें होंगी, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन। अगर मैं दोनों का यूज करके कोई क्वांटिटी एक्सप्रेस कर सकता हूं तो उसे कहा जाता है वेक्टर क्वांटिटी। ओके, ठीक है। तो देखना स्केलार और वेक्टर में क्या फर्क है। स्केलार क्वांटिटीज ऐसे क्वांटिटीज है जिनको एक्सप्रेस करने के लिए सिर्फ मैग्नीट्यूड की जरूरत होती है। तो बेस्ट एग्जांपल आप लोगों ने सीखा था, तो डिस्टेंस। डिस्टेंस क्या है? Distance is nothing but the actual path. अब डिस्टेंस के लिए मुझे, distance is a scalar quantity, distance का डायरेक्शन होता नहीं है। डिस्टेंस क्या होता है? It is actual path covered. तो देखना यहाँ पे मुझे सिर्फ मैग्नीट्यूड, तो सिंपल वाला क्वेश्चन देखना, अगर मैं यहां से निकलता हूं, यहां पे जाके यहां पे वापस आता हूं, ठीक है, ए पोजीशन से निकलता हूं और बी पोजीशन पे आ जाता हूं, तो इसका मतलब तो डिस्टेंस कितना कवर किया, डिस्टेंस का मतलब होगा एक्चुअल पाथ। अगर मैं ये पूरा का पूरा मेजर करता हूं, डायरेक्शन से मुझे कुछ यहाँ पे लेना देना है नहीं, ठीक है, डायरेक्शन से मुझे कुछ यहाँ पे लेना देना है नहीं, सिर्फ मुझे उसका मैग्नीट्यूड चाहिए कि एक्चुअल में उसने कितना डिस्टेंस कवर किया। तो ये होता है मेरा स्केलर क्वांटिटी। Now what about the vector quantity? Vector quantity का एग्जांपल तो वो रहेगा अपने पास डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट मतलब क्या होता है बेटा? तो वो होता है shortest distance covered by the object और द पार्टिकल। तो इस केस में देखना शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कितना कवर कर रहा है, तो ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कवर करेगा, ठीक है। अब शॉर्टेस्ट डिस्टेंस जब मैं बोलता हूं तो वो उसका मैग्नीट्यूड रहेगा, ठीक है। यहाँ पे ये चीज देख लेना कि शॉर्टेस्ट डिस्टेंस इतना है तो वो उसका मैग्नीट्यूड हो रहा है, और डायरेक्शन कहाँ पे, तो डायरेक्शन मेरा डाउनवर्ड डायरेक्शन में है, डायरेक्शन कहाँ पे, डाउनवर्ड डायरेक्शन में। तो ये होता है मेरा displacement, that is vector quantity, ठीक। ये सारी चीजें हमने सीख ली थी। अब, अब कुछ नई चीजें ये भी हमने सीखा है, कुछ क्वांटिटीज ऐसे होते हैं ना जो दो सेम क्वांटिटीज का रेशियो होता है, ठीक। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी बोल सकते हैं या फिर रिलेटिव डेंसिटी भी बोल सकते हैं, रेशियोज। तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं रिलेटिव डेंसिटी, रिलेटिव डेंसिटी। अब रिलेटिव डेंसिटी का मतलब क्या है? तो ये दो डेंसिटीज का रेशियो होना चाहिए, ये दो डेंसिटीज का रेशियो होना चाहिए, तब उसे कहा जाएगा रिलेटिव डेंसिटी। तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूं, सपोज करना rho H G divided by rho W, तो density of mercury with respect to density of water, अगर मैं इन दोनों का विथ रिस्पेक्ट टू ले लूं तो उसे कहा जाएगा रिलेटिव डेंसिटी। तो ये होता है मेरा रेशियो या फिर न्यूमेरिकल वैल्यू। बहुत सारे क्वांटिटीज है, जैसे मेरे पास रिलेटिव परमिएबिलिटी होती है या फिर रिलेटिव परमिटिविटी होती है, ओके। तो again relative permittivity, relative permeability, कुछ इस तरह से। तो ये थोड़ा सा इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ रिलेटेड टर्म है। सिमिलरली ये जो है वो रहेगा मेरा रिलेटिव परमिएबिलिटी, ये मैग्नेटिक फील्ड के साथ रिलेटेड टर्म है। जैसे जैसे आगे चैप्टर बढ़ेंगे वैसे वैसे ये सारी चीजें हमें समझ में आएंगी। तो देखना टाइप्स ऑफ फिजिकल क्वांटिटी में हमने ये ऑलरेडी देखा था कि रेशो, न्यूमेरिकल वैल्यू जिसके होते हैं या फिर स्केलार क्वांटिटी क्या होता है या फिर वेक्टर क्वांटिटी। बिसाइड्स दिस अपने पास अगर मैं इसे जनरल क्लासिफाई करने की कोशिश करूं तो मैं यहाँ पे बोल सकता हूं कि मेरे पास दो तरह की, की क्वांटिटीज होती है, that is fundamental quantities and derived quantities. अब fundamental quantities, okay, fundamental quantities का मतलब क्या होता है? ये ऐसे क्वांटिटीज होते हैं, ये किसी दूसरे क्वांटिटी के ऊपर डिपेंड नहीं करते, इनका मेजरमेंट किसी दूसरे क्वांटिटी के ऊपर डिपेंड नहीं करता, उनको कहा जाता है fundamental quantities. The quantities, the quantities which are independent of, the quantities which are independent of other quantities or which can be expressed independently, which can be measured या फिर expressed independently, उसे कहा जाएगा फंडामेंटल क्वांटिटीज। ठीक है, फंडामेंटल क्वांटिटी का मतलब क्या है? मेरे पास ऐसे कुछ क्वांटिटीज है, ये क्वांटिटीज किसी दूसरे क्वांटिटी के ऊपर डिपेंड करती ही नहीं, तो उसे कहा जाता है fundamental quantities. Now what are the derived quantities? Derived quantities मतलब ये ऐसे क्वांटिटीज होते हैं जिनको मैं डिराइव कर सकता हूं by using the fundamental quantities. The quantities which can be obtained from the fundamental quantities, the quantities which can be obtained, which can be obtained from fundamental quantities, तो उनको कहा जाएगा डिराइव्ड क्वांटिटीज, क्योंकि हम इनको लेके आ रहे हैं, कहां से लेके आ रहे हैं? फंडामेंटल क्वांटिटी का यूज करके हम उसको लेके आ रहे हैं। तो देखना सिंपल वाला, यहाँ पे एक ही एग्जांपल ले लेते हैं, लेंथ। लेंथ मेरी फंडामेंटल क्वांटिटी है, whereas area of square, area यहाँ पे देखा जाए, मैं यहाँ पे स्क्वायर के बारे में बात करूंगा, एरिया ऑफ स्क्वायर मैं उसको लिख सकता हूं that is nothing but the length square. मतलब देखना यहाँ पे मैंने एरिया ऑब्टेन किया है फंडामेंटल क्वांटिटी लेंथ का यूज करके, और वो कितना रहेगा, लेंथ स्क्वायर। तो ये डिफरेंस है इन दोनों में। फंडामेंटल क्वांटिटीज ये किसी के ऊपर डिपेंड नहीं करती, इनको हम सेपरेटली डिफाइन करते हैं। और डिराइव्ड क्वांटिटीज क्या होते हैं, ये क्वांटिटीज फंडामेंटल क्वांटिटीज का यूज करके हम उसको एक्सप्रेस कर सकते हैं, इसीलिए उनको कहा जाता है डिराइव्ड क्वांटिटीज। ओके, ठीक है।
नेक्स्ट, अब देखना मेरे पास क्वांटिटीज है, तो क्वांटिटी मेजर करने के लिए यूनिट भी होने चाहिए। जैसे अपने पास फंडामेंटल क्वांटिटीज थी उसी तरह से मेरे पास फंडामेंटल units भी है, ओके, और सिमिलरली मेरे पास डिराइव्ड units भी है। तब फंडामेंटल units, तो देखना जैसे मैंने कहा कि फंडामेंटल क्वांटिटीज को हम अलग तरीके से डिफाइन करते, किसी के ऊपर डिपेंड नहीं करती, उनको डिफाइन करने के बाद उनको मुझे मेजर करना होता है, मेजर करने के लिए उनके लिए एक यूनिट यूज किया जाता है, उसे कहा जाता है फंडामेंटल यूनिट। तो हमने अभी एग्जांपल देखा था लेंथ का, ठीक, तो इसका फंडामेंटल यूनिट क्या है बेटा? तो लेंथ का फंडामेंटल यूनिट है मीटर, लेंथ का फंडामेंटल यूनिट है मीटर। और दूसरा एग्जांपल हमने देखा था डिराइव्ड units में एरिया, ठीक, तो एरिया जो होता है इसका यूनिट रहेगा मेरा मीटर स्क्वायर, इसका यूनिट कितना रहेगा मेरा मीटर स्क्वायर, ठीक। तो ये डिफरेंस है यहाँ पे देखना फंडामेंटल units और डिराइव्ड units में। नेक्स्ट, अब देखना नेक्स्ट पार्ट है सिस्टम ऑफ units. जब अब मेरे पास फंडामेंटल units डिराइव्ड units है तो मेरा काम भी बनता है कि मैं अलग से एक सिस्टम डिफाइन कर दूँ जहाँ पे मेरे पास फंडामेंटल units या फिर फंडामेंटल क्वांटिटीज रहेंगी, ओके, उसके हिसाब से मैं आगे जाके डिराइव्ड units या फिर डिराइव्ड क्वांटिटीज ऑब्टेन भी कर सकता हूँ। तो क्या किया साइंटिस्ट लोगों ने, एक सिस्टम बनाने की कोशिश की, ठीक है। लेकिन ये सिस्टम बनाने से पहले क्या था, तो आप लोगों को ये वाले सिस्टम पता होंगे, एमकेएस सिस्टम, ठीक है, एमकेएस सिस्टम, ठीक। एमकेएस सिस्टम में क्या था बेटा, तो तीन फंडामेंटल क्वांटिटीज थी मेरे पास, आ, कौन सी कौन सी थी, तो मास था, मास सॉरी लेंथ मेरी मीटर में थी, लेंथ मेरी मीटर में थी, M stands for the metre, K मेरा that is mass था, वो था किलोग्राम में, और एस मेरा टाइम है, एस क्या है यहाँ पे, टाइम है, और वो मेजर किया जाता था सेकंड्स में, तो इसीलिए इसे कहा जाता था एमकेएस सिस्टम। एमकेएस सिस्टम में देखना तीन क्वांटिटीज ली गई थी, mass, length and time. Length को मेजर किया जाता था मीटर में, मास को मेजर किया जाता था किलोग्राम में, और टाइम को मेजर किया जाता था सेकंड्स में, तो इसीलिए इसे कहा जाता था एमकेएस सिस्टम। दूसरा एक सिस्टम था अपने पास, उसे कहा जाता है सीजीएस सिस्टम, ठीक है। सीजीएस सिस्टम में देखा जाए तो C stands for centimetre, G stands for gram और एस स्टैंड्स फॉर सेकंड्स। तो इस सिस्टम में क्या किया गया, तो फिर से यही तीन क्वांटिटीज है। कौन से कौन सी मेरे पास लेंथ है, तो लेंथ को इस सिस्टम में मेजर किया जाता है सेंटीमीटर में, ओके। मास को इस सिस्टम में मेजर किया जाता है ग्राम में, और टाइम को इस सिस्टम में मेजर किया जाता है सेकंड्स में। टाइम को इस सिस्टम में मेजर किया जाएगा सेकंड्स में। तो देखना वही तीन क्वांटिटीज लेकिन उनका यूनिट अलग अलग था, तो इसीलिए इसे कहा जाता है एमकेएस सिस्टम। ये होता है मेरा सीजीएस सिस्टम। इसके अलावा हमें और एक सिस्टम पता है, या फिर आप लोगों ने इसको सुना होगा, that is FPS system. FPS system में क्या होता है तो देखना, एफपीएस सिस्टम में लेंथ को मेजर किया जाता है फीट या फिर फुट में। ओके, ठीक है, तो ये फुट में मेजर किया जाएगा। उसके बाद मास, मास को पाउंड्स में मेजर किया जाता था या फिर किया जाता है। अभी भी ये वाला सिस्टम देखा जाए तो यूके में, अर्लियर यूनाइटेड किंग, किंगडम था, अब वो ब्रिटेन हो चुका है, ब्रेग्जिट हो चुका है, तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि ब्रिटेन में अभी भी ये वाला सिस्टम फॉलो किया जाता है, दैट इज एफपीएस सिस्टम। और टाइम, टाइम को देखना, टाइम तो तीनों सिस्टम में सेम ही यूज किया गया है। ठीक, ये तो चलो बहुत साइंटिफिक सिस्टम थे। ॲक्च्युली महाराष्ट्रामध्ये जर तुम्ही पाहिलं तर लेंथ असेल, टाइम असेल, या गोष्टी ज्या आहेत ना खूप वेगळ्या पद्धतीने मेजर केल्या जायच्या. तुम्ही घरामध्ये पाहिलं असेल, जर आई दळण दळून आणणार असेल, गहू असेल किंवा ज्वारी असेल, आता ते मेजर करण्यासाठी घरामध्ये एक ब्लॅक कलरचं इन्स्ट्रुमेंट असतं, त्याला काय बोललं जातं, शेर. ठीक आहे, शेरचा अर्थ काय तर तो एक किलोपेक्षा कमी असतो, एक किलो नसतो तो, एक किलोपेक्षा कमी असतो. ठीक, किंवा त्याच्यानंतर त्याच्यापेक्षा थोडंसं मोठं असतो तो असतो माझ्याकडे पायली. ओके, म्हणजेच काय, आपल्या ग्रामीण भागामध्ये जर आपण विचार केला तर ग्रामीण भागामध्ये या गोष्टींचा यूज खूप कमी केला जायचा. ग्रामीण भागामध्ये आपण आज पण काही ठिकाणी यूज केला जातो, आता तो बाय द टाइम कमी होत चाललेला आहे, पण मास मेजर करण्यासाठी शेरचा किंवा पायलीचा यूज केला जायचा. आता डिस्टन्स, अंतर मोजण्यासाठी किलोमीटर किंवा मीटरमध्ये मेजर केलं नाही जायचं किंवा सांगितलं नाही जात होतं पूर्वी, ते मैलमध्ये असायचं की मैल असेल, फरलांग असेल, हे बोली भाषेतले वर्ड्स तिथे यूज केले जायचे. ठीक आहे, किंवा टाइम, टाइम माझा बारा वाजलेत किंवा दोन वाजलेत या पद्धतीने नाहीये, तर आपल्याकडे कशा पद्धतीने होतं, पहिली प्रहर, दुसरी प्रहर, तिन्ही सांज या पद्धतीने पूर्वी आपल्याकडे टाइम सांगितला जायचा. तर ही आपल्या बोली भाषेतल्या सिस्टम होत्या. ठीक, सो प्रत्येक भागामध्ये वेगवेगळ्या सिस्टम यूज केला जायचे, महाराष्ट्रात असेल, भारतात असेल किंवा जगामध्ये असेल. ठीक है, तो यहाँ पे देखना अलग-अलग जगह पे अलग-अलग अलग-अलग सिस्टम यूज किया जाता था. तो उससे दिक्कत क्या होता था, जब मैं मेरा नॉलेज किसी दूसरे देश के साथ एक्सचेंज करने की कोशिश करूं तो सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ता था वहां पे, तो मुझे उनका सिस्टम ऑफ यूनिट समझ के लेना पड़ता था. उसके बाद जो भी वो रिसर्च वर्क या फिर जो भी नॉलेज मैं पढ़ना चाहता हूं या फिर लेना चाहता हूं वहां पे, उसे मैं बाद में समझता था. सबसे पहले मुझे वहां पे क्या करना पड़ता था कि मुझे सबसे पहले सिस्टम ऑफ units को अच्छी तरह से समझ लेना पड़ता था. उसके बाद मैं मेरा जो भी रिसर्च का काम है उसे आगे बढ़ा सकता था। तो ये बहुत दिक्कत वाली या फिर किल्लत वाली चीज थी। तो क्या किया गया, तो देखना, कॉन्फ्रेंस है, कॉन्फ्रेंस का नाम है general conference of weights and measurement बोल के है, एटीन सेंचुरी में ही शुरू हुआ था। उतना बैक डेटेड हम नहीं जाएँगे। इन तीन सिस्टम के अलावा एक अलग सिस्टम भी यूज होता है या फिर यूज करते हैं हम अभी, उसे कहा जाता है एसआई सिस्टम। एसआई सिस्टम, तो एसआई सिस्टम को देखना सबसे पहले 1960s में ऐड किया गया था, जब मेरा कॉन्फ्रेंस हुआ था, general conference of weights and measurement which is called as a CGPM. CGPM conference था 1960s में। तो सबसे पहले छह फंडामेंटल क्वांटिटीज और उनके छह units डिफाइन किए गए थे। तो कौन से कौन से थे 1960 में? लेंथ था, मास था, टाइम था। लेंथ, मास, टाइम, ये वाली चीजें हमें पता है। उसके बाद करंट, उसके बाद थर्मोडायनामिक्स टेम्परेचर, टेम्परेचर नहीं बेटा यहाँ पे वो रहेगा मेरा thermodynamics temperature, thermodynamics temperature and luminous intensity, and luminous intensity, okay. तो ये छह क्वांटिटीज को एसआई सिस्टम में एज अ फंडामेंटल क्वांटिटी बोल के डाला गया था 1960 में, ठीक है। आगे जब इस कॉन्फ्रेंस का रिवीजन हुआ या फिर और अलग से कॉन्फ्रेंस हो गई, तो देखना 1971 में, 1971 में अमाउंट ऑफ सब्सटेंस भी इसमें ऐड कर दिया गया। अमाउंट ऑफ सब्सटेंस जो कि हम मोस्टली यूज करेंगे केमिस्ट्री के साथ, ठीक है। अमाउंट ऑफ सब्सटेंस ये क्वांटिटी ऐड कर दी गई अराउंड 1971, ठीक। तो समझ रहे, तब से हम यही सिस्टम फॉलो कर रहे हैं। Day, day by day system ये बहुत अच्छी तरह से ग्रो कर रहा है, अच्छे रिजल्ट्स ये सिस्टम हमें दे रहा है। तो अब वर्ल्ड वाइड देखा जाए तो इसी को फॉलो किया जाता है। कई कई देश ऐसे हैं कि हाँ बाबा अभी भी इसको फॉलो करते हैं नहीं, लेकिन ऑलमोस्ट 90-95% देखा जाए तो पूरे दुनिया में यही वाला सिस्टम फॉलो किया जाता है। और ये कौन सा सिस्टम है? SI system. SI stands for system international, SI stands for system international. अब मैं ये सारी चीजें क्यों बोल रहा हूं? अब अपना जो भी हम फिजिक्स में पढ़ेंगे, केमिस्ट्री में पढ़ेंगे, फिजिक्स रहेगा केमिस्ट्री रहेगा, तो हम वहाँ पे क्या करने वाले, जो भी हम सिस्टम एम्प्लॉय करने वाले वो रहेगा मेरा system international, that is SI system. SI system का ही यूज करके मुझे आंसर लिखना है, या फिर जो भी आंसर मुझे ऑप्शन में मिलेगा वो एसआई सिस्टम में ही रहेगा।
ठीक है, बोर्ड एग्जाम में। और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कई कई बार मुझे इस अलग अलग सिस्टम में आंसर दिया जाता है, तो आप लोगों को वहाँ पे करना क्या होता है, तो आपको उसको एसआई सिस्टम में लेके आना है, उसके बाद मैं इनको इस सिस्टम में कन्वर्ट कर सकता हूँ। वो आगे हम देखेंगे, डोंट वरी अबाउट दैट। सिर्फ समझ लेना कि हम थ्रू आउट अगले दो साल हम कौन सा सिस्टम यूज करने वाले हैं, तो system international, that is SI system, जहाँ पे मेरे पास टोटल सात फंडामेंटल क्वांटिटीज है। क्लियर? क्लियर बेटा? तो हम आगे बढ़ते हैं। तो देखना इस सिस्टम में क्या किया गया, जैसे मैंने अभी बोला था कि सात फंडामेंटल क्वांटिटीज डाली गई। फंडामेंटल क्वांटिटीज मतलब जिनको अलग तरीके से डिफाइन किया गया, जिनको डिफाइन करते समय किसी दूसरे का यूज नहीं करना पड़ा, मतलब ये कंप्लीट सेपरेट क्वांटिटीज है जिसे कहा जाता है फंडामेंटल क्वांटिटीज। तो एसआई सिस्टम में मेरे पास सात फंडामेंटल क्वांटिटीज है और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो फिजिकल क्वांटिटी कौन सी है, उसका यूनिट क्या रहेगा और उसका सिंबल क्या रहेगा। तो ये चीजें हमें रटनी है, याद रखनी है, ये चीजें हमें याद रखनी है, मतलब याद रखनी है। तो सबसे पहली फिजिकल क्वांटिटी है यहाँ पे मास, जो कि आप मेजर करते हैं किलोग्राम में और जिसका सिंबल रहेगा केजी, स्मॉल के जी, ओके, ठीक है। नेक्स्ट सेकंड क्वांटिटी है लेंथ। लेंथ मेजर किया जाता है मीटर में, तो ये एसआई यूनिट रहेगा और उसका सिंबल रहेगा मीटर एम। तो तीसरा फिजिकल क्वांटिटी है अपने पास टाइम, जिसका यूनिट है सेकेंड्स, सेकेंड, और जिसका सिंबल रहेगा स्मॉल एस। तो एक चीज याद रखना बेटा, यहाँ पे केजी, एम, एस, ये सारी चीजें मेरी स्मॉल है, इसके बारे में भी हम आगे चर्चा करेंगे। Next we are having the fourth quantity that is temperature. इसको थोड़ा सा मैं एडिट कर देता हूं। तो ये जो टेम्परेचर रहेगा ना, तो ये रहेगा थर्मोडायनामिक्स टेम्परेचर, ये रहेगा थर्मोडायनामिक्स टेम्परेचर, सिर्फ टेम्परेचर नहीं बेटा। तो ये क्या होना चाहिए, थर्मोडायनामिक्स टेम्परेचर, जिसको मेजर किया जाता है केल्विन में और इसका सिंबल रहेगा कैपिटल के, इसका सिंबल रहेगा capital K. Next fifth quantity है ल्यूमिनस इंटेंसिटी। ल्यूमिनस इंटेंसिटी को मेजर किया जाता है कैंडेला में और इसका सिंबल देखना कैपिटल सी और स्मॉल डी है। सिंबल देखना कैपिटल सी और स्मॉल डी है यहाँ पे। Next electric current, electric current जो कि मेजर किया जाता है एम्पियर में, ओके। तो यहाँ पे देखना एम्पियर भी कैपिटल ए है। And the last quantity is amount of substance, इसका यूनिट या फिर इसको मेजर किया जाता है मोल में और सिंबल रहेगा M O L, small M O L. तो ये मेरे सात फंडामेंटल क्वांटिटीज है और उनके ये सात एसआई units.
नेक्स्ट, अब देखना इन सात फंडामेंटल क्वांटिटीज के साथ हमें दो सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज दी गई है। वो, वो कौन सी कौन सी है मेरे पास? तो वो है प्लेन एंगल और दूसरा है सॉलिड एंगल। तो प्लेन एंगल का मतलब क्या होता है? तो ये टू डायमेंशन वाला एंगल है, और सॉलिड एंगल का मतलब क्या होता है? ये थ्री डायमेंशन वाला एंगल रहेगा। अब प्लेन एंगल आप लोगों ने ऑलरेडी मेजर किया है, अगर आपने देखा होगा नाइन टेंथ में आप एंगल मेजर करते थे बाय यूजिंग द प्रोट्रैक्टर, ठीक है। प्रोट्रैक्टर का यूज करके आप एंगल निकालते थे या फिर एंगल मेजर करते थे। So that angle is nothing but the plane angle, plane angle, okay, ठीक है। तो प्लेन एंगल मतलब क्या होता है? टू डी वाला एंगल होता है। इसका यूनिट रहेगा रेडियन और सिंबल रहेगा आर ए डी। देखना यहाँ पे प्लेन एंगल का यूनिट क्या है? रेडियन, और सिंबल क्या रहेगा? आर ए डी। तो प्लेन एंगल किस तरह से होगा? तो ये कुछ इस तरह से होगा। सपोज करना ये मेरा आर्क है, कुछ इस तरह से यहाँ पे एक एंगल बन रहा है, ये आप लोगों को पता है। ये मेरा आर्क लेंथ होता है, ये मेरा आर्क लेंथ रहेगा, ये मेरा रेडियस रहेगा, और यहाँ पे जो एंगल है वो रहेगा थीटा। तो ये जो थीटा बन रहा है ना यहाँ पे, ये मेरा होता है plane angle, that is two D वाला एंगल। ये क्या रहेगा मेरा? टू डी वाला, दो डायमेंशन के बीच में जो एंगल है, यहाँ पे एक्स और वाई एक्सिस है, इन दोनों के बीच ये दो डायमेंशन मेरे रहेंगे, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल सिर्फ, ठीक है। तो देखना ये आप लोगों को पता है आर्क लेंथ क्या होता है। आर्क लेंथ का फॉर्मूला हमें पता है, arc length is nothing but the radius into angle subtended by the radius into angle subtended by arc, angle subtended by arc, ठीक है। ये वाला हमें फॉर्मूला पता है। तो डायग्राम से क्या दिख रहा है? आर्क लेंथ है एस, रेडियस कितना है आर, और एंगल सबटेंडेड बाय आर्क कितना है थीटा। तो थीटा कितना मिलेगा मुझे यहाँ पे? एस डिवाइडेड बाय आर। ये वाला फॉर्मूला हमें ऑलरेडी पता है बेटा। हाँ, आज से हमें इसे क्या कहना है, हम इसे कहेंगे प्लेन एंगल। तो ये कौन सा एंगल होगा? प्लेन एंगल होगा। ये एंगल होगा टू डी वाला angle. Okay, next solid angle. Solid angle का मतलब क्या है? तो ये थ्री डी वाला एंगल होता है। इसका यूनिट जो है एसआई यूनिट, इसका नेम जो है स्टेराडियन, और इसका सिंबल रहेगा स्मॉल एस आर, स्टेराडियन, और इसका सिंबल रहेगा स्मॉल एस आर। तो ये एक्चुअल में है क्या, तो समझ लेना यहाँ पे कुछ इस तरह से होगा। देखना ये थ्री डी वाला एंगल है, ठीक, तो यहाँ पे जो है, यहाँ पे एक आपको एरिया दिखाई दे रहा होगा, तो ये सरफेस एरिया देखना, ठीक है। ये जो सरफेस एरिया है ना, ये सरफेस एरिया इस पॉइंट पी के साथ एक, एक एंगल बना रहा है और इस एंगल को कहा जाता है सॉलिड एंगल या फिर थ्री डी वाला एंगल। ठीक, ये एंगल कौन सा रहेगा, सॉलिड एंगल या फिर थ्री डी वाला एंगल। तो इसका, तो यहाँ पे देखना, मैं डायग्राम अच्छा ड्रॉ करने की कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पे, सो that आप लोगों को समझ में आ जाए। तो देखना ये कुछ इस तरह से एंगल बना रहा है, ये सरफेस इस पॉइंट पी के साथ एक एंगल बना रहा है और इस एंगल को कहा जाता है सॉलिड एंगल। इस एंगल को कहा जाएगा सॉलिड एंगल। तो ये सिंबल है ये डी और इसे कहा जाएगा ओमेगा। ओके, ये आप लोगों को पता है, इसे आप क्या कहते थे, इसके पहले इसको कहते थे हम ओम, आगे से हम इसे बोलेंगे ओमेगा। ओके, ठीक है। ओमेगा मेरे पास दो तरीके के होते हैं सिंबल देखा जाए तो इसे भी ओमेगा कहा जाता है, इसे भी ओमेगा कहा जाता है। तो अलग-अलग जगह पे अलग-अलग तरीके से यूज करते हैं। इट्स जस्ट अ सिंबल। आप बोल सकते हो कि नहीं सर मुझे ओमेगा इसको डिफाइन करना है, ओमेगा सपोज करना है कि मैंने ऐसा कुछ सिंबल निकाल दिया, हाँ, हाँ मेरे लिए ये ओमेगा है, ओमेगा है, ठीक है बेटा, it's your choice. Symbol, symbol universal है नहीं। सिंबल कभी भी याद रखना, जो भी ऑथर है, जो भी बुक लिख रहा है या फिर जो भी कुछ थीसिस लिख रहा है, ये सबसे पहले सिंबल वो डिफाइन करता है कौन सा सिंबल किस चीज के लिए यूज किया गया है। मेरे सिंबल यूनिवर्सल है नहीं, ये कंप्लीटली डिपेंड करता है लिखने वाले के ऊपर, वो किस तरह से लिख रहा है, वो उसे किस तरह से डिफाइन कर रहा है। ओके, ठीक है। तो ये मेरा एंगल यहाँ पे देखना, ये बन रहा है मेरा सॉलिड एंगल और ये रहेगा मेरा एरिया, तो ये डी ए रहेगा, ये रेडियस रहेगी। तो सॉलिड एंगल को किस तरह से डिफाइन किया जाता है, तो सॉलिड एंगल रहेगा D omega is equal to D A divided by R square, D A divided by R square. अब ये डी क्या होता है, तो स्मॉल चेंज होता है, अभी के लिए इतना याद रखना, D is nothing but the small change. ठीक है, डी क्या होता है मेरा स्मॉल चेंज। बाकी मुझे कुछ याद नहीं रखना, सिर्फ ये वाली चीज याद रखना है कि डी का मतलब स्मॉल चेंज। ओके, ठीक है। तो देखना ये हुआ सॉलिड एंगल। अब मैक्सिमम सॉलिड एंगल, सबसे ज्यादा सॉलिड एंगल कौन दे, दे सकता है मेरे पास, तो स्फीयर दे सकता है। तो मैक्सिमम सॉलिड एंगल कितना होता है मेरे पास, फोर पाई। ये वाली वैल्यू याद रखना, maximum solid angle, maximum solid angle कितना होना चाहिए, वो होता है फोर पाई, और ये किसके लिए होता है, वो स्फीयर के लिए होता है। ये वाला मुझे याद रखना है, ये वैल्यू मुझे याद रखनी है, क्योंकि आगे जाके गॉस लॉ के प्रूफ में मैं यही वाला टर्म यूज करने वाला हूँ। ओके, ठीक है। तो ये है मेरे पास दो सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज और उनके units. उनके units क्या है, रेडियन और स्टेरेडियन। ठीक है, एक मेरा टू डी वाला एंगल है और एक मेरा थ्री डी वाला एंगल है।
चलो नेक्स्ट, अब ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है एसआई प्रीफिक्सेस। हम बहुत सारी चीजें यहाँ पे यूज करते हैं प्रीफिक्स किस तरह से, तो ये मोस्टली टेन के पावर में ही रहेगा। आ, तो देखना, तो सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे लिखूं ten to the power minus three, तो वो बन जाता है मेरा मिली। इस प्रीफिक्स का नाम है मिली और इसका सिंबल रहेगा एम, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, इसको क्या कहते हैं, ten to the power minus three, तो ये होगा उसका नेम और ये रहेगा उसका सिंबल। यूज किस तरह से करना है वो भी बता दूंगा, डोंट वरी। ये है ten to the power minus six, इसे कहा जाता है माइक्रो। ये है ten to the power minus six और इसे कहा जाएगा माइक्रो, और इसका सिंबल देखना कुछ इस तरह से होता है। इसे कहा जाता है म्यू, एम ई यू, ठीक है, इसे कहा जाता है म्यू। और इसको किस तरह से ड्रॉ करते हैं, कुछ करना नहीं है, यू निकालना है, यू निकाल के इसके पीछे वाला पैर पकड़ के खींचना है, ठीक है। फिर से बता रहा हूं क्या करना है, इसका सिंबल देखना, यू निकालना है और इस यू का पीछे वाला पैर पकड़ के खींचना है, तो ये बन जाएगा मेरा म्यू, ठीक है। तो ये होता है मेरा micro. Ten to the power minus nine, ये होता है मेरा नैनो, वो रहेगा small N. Ten to the power minus nine ये रहेगा नैनो, वो रहेगा small N. Ten to the power minus twelve, इसको कहा जाता है पीको, तो स्मॉल पी सिंबल यूज करते हैं हम। उसके बाद रहेगा ten to the power minus fifteen, ये होता है मेरा फेमटो, ये होता है मेरा फेमटो या फिर फर्मी, इसका सिंबल रहेगा एफ एम, इसका सिंबल रहेगा एफ एम, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो ये मेरे निगेटिव वाले सिंबल है। तो सपोज करना मैं एक सिंपल एग्जांपल लिख रहा हूं, मैं यहाँ पे लिख देता हूं कि चलो I am writing about two milli ampere. मैं क्या लिख रहा हूं यहाँ पे, टू मिली एम्पियर। अब इसका मतलब क्या हुआ, टू मिली एम्पियर, इसका मतलब क्या हुआ, तो ये बनेगा two into ten to the power minus three ampere बेटा। ये कितना बनेगा, two into ten to the power minus three ampere. Okay, दूसरा एग्जाम्पल मैं यहां पे लिख रहा हूं टू फिफ्टी नैनोमीटर। मैं कितना लिख रहा हूं यहां पे, टू फिफ्टी नैनोमीटर। देखना बेटा, स्मॉल एम एन और स्मॉल एम है, तो ये क्या है, ये मेरा यूनिट है और ये उस यूनिट का प्रीफिक्स है, ठीक। यूनिट से पहले आ रहा है इसीलिए हम इसे कहते हैं प्रीफिक्स। तो यहाँ पे प्रीफिक्स क्या है, एन। तो एक्चुअल में ये वैल्यू कितनी है, ये वैल्यू है मेरी two fifty into ten to the power minus nine metre. ये वैल्यू कितनी है, two fifty into ten to the power minus nine metre, ठीक। मैं अब यहाँ पे लिखूंगा थ्री पॉइंट सेवन माइक्रोफैरेड, ठीक है, 3.7 microfarad. Farad is the unit of capacitance. Capacitance का यूनिट होता है, हम आगे इलेक्ट्रोस्टैटिक में देखेंगे, आप सिर्फ समझ लेना। फैरेड यूनिट है, farad is the unit, unit of capacitance. एक क्वांटिटी होती है, जैसे अपने पास रजिस्टर होता है, रजिस्टर को मेजर, रजिस्टर को हम मेजर करते हैं ओम्स में, बराबर, ठीक है। तो हम एक्चुअली रजिस्टर का रेजिस्टेंस मेजर करते हैं ओम्स में। सिमिलरली कैपेसिटर का कैपेसिटेंस मेजर करेंगे हम फैरेड में, ओके, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिखा है three point seven into, sorry, three point seven microfarad, so that is going to be 3.7 into ten to the power minus six farad. समझ में आ रहा है बच्चा लोग? तो प्रेफिक्सेस कुछ हम इस तरह से यूज कर सकते हैं, ठीक, समझ में आ रहा है? तो ये तो हुए निगेटिव वाले values. What about the positive values? Positive values क्या है तो वो समझ लेना। अगर मैं यहाँ पे लिखूं ten to the power one तो ये होता है मेरा डेका, ठीक है, इसे कहा जाता है deca. Next ten to the power two वो होता है मेरा hecta. Ten to the power three वो रहेगा मेरा kilo. Ten to the power three कितना रहेगा, प्लस थ्री किलो रहेगा। टेन टू द पावर सिक्स वो रहेगा million. Ten to the power six रहेगा मिलियन। और ten to the power plus nine रहेगा giga. Ten to the power plus nine रहेगा गीगा। हम ये बहुत रेयरली यूज करते हैं ten to the power plus nine. तो मुझे क्या-क्या यूज करना होता है वो चीजें मैं यहाँ पे लिख रहा हूं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। प्रेफिक्सेस जो होता है क्वेश्चन में वैल्यूज मेरे प्रेफिक्सेस का यूज करके ही दिए जाती है बहुत बार, तो मुझे कन्वर्जन करना आना चाहिए, ओके। अब हम ज्यादा कौन सा यूज करते हैं, ये हम, अ, ट्वेल्थ में यूज करेंगे, अ, जहां पे फ्लूइड मैकेनिक्स में या फिर मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड में हम यूज करेंगे। एक दो जगह पे ही आता है ये, तो हमें पता है ten to the power one deca या फिर डेसिमल जिसे कहा जाता है, डेसिमल सिस्टम में होते हैं हम। अब ये दो चीजें इंपॉर्टेंट है। अगर मैं यहाँ पे लिखूं, क्या लिख रहा हूं, क्या मैं लिख रहा हूं टू किलोग्राम, मैं क्या लिख रहा हूं टू किलोग्राम, देखना ग्राम, ठीक। तो मैं इसको क्या लिख सकता हूं, two into ten to the power three gram, two into ten to the power three gram, समझ लेना, किलोग्राम केजी, ठीक है। या फिर मैं कुछ इस तरह से लिखूं कि मेरे पास चलो टू मिलियन मनी है, इंडियन रुपीज मेरे पास कितने हैं, कुछ इस तरह से। अब इसका मतलब क्या है, तो मेरे पास कितने रुपीस है, two into ten to the power six, two into ten to the power six. शायद मैं सिंबल गलत ड्रॉ कर रहा हूँ, ओके नो इशू। तो ये करेंसी मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। अब ये वाला हमें पता है गीगाबाइट या फिर जीबी हम जिसे कहते हैं, वो थोड़ा सा अलग, वो उसका और इसका कंफ्यूजन मत करके लेना, ठीक है। ये गीगा अलग, गीगाबाइट वो अलग, क्योंकि एमबी 10224 वो इतना केबी, 1024 केबी इज नथिंग बट 1 एमबी होता है। तो ये, ये वाला कन्वेंशन अलग है, तो खुद को कंफ्यूज करके मत लेना यहाँ पे, सिर्फ ये वाली चीज याद रखना, ten to the power plus nine को गीगा कहा जाता है। तो ये सारे प्रीफिक्सेस मैं पूरे फिजिक्स में या फिर केमिस्ट्री में यूज करूंगा, ओके, ठीक है। Now the conventions which we are going to use in the SI units. SI unit को यूज करने के लिए कुछ कन्वेंशन यूज करने पड़ते हैं। तो देखना, तो पहला कन्वेंशन हमें क्या कहता है, unit of every physical quantity should be represented by its symbol. ठीक, हर फिजिकल क्वांटिटी का यूनिट सिंबल के साथ ही रिप्रेजेंट करना होता है। तो example length, length physical quantity है, उसका यूनिट क्या है, मीटर, और इस यूनिट का सिंबल क्या है, एम। तो ये कन्वेंशन है, हम बहुत दिन से इसे यूज करते हैं, तो इसके बारे में हम ज्यादा चर्चा नहीं करेंगे। Now full name of a unit always starts with a smaller letter even if the name is after a person, that is 1 newton, 1 joule, etc. But symbol for unit named after a person should be in a capital letter. ठीक है, तो देखना अगर मैं सेंटेंस में लिख रहा हूं कि, आ, मैं लिख रहा हूं यहाँ पे, आ, I do have, I have applied, I have applied 2 newton force. तो देखना अगर मुझे यूनिट सेंटेंस में यूज करना है, ठीक, कुछ इस तरह से, तो देखना यहाँ पे स्मॉल एन से ही वो शुरू हो जाएगा। Full name of a unit always starts with a smaller letter. यहाँ पे भी देखना मैंने मीटर लिखा है, मीटर स्मॉल लेटर से ही शुरू हुआ है, ठीक। Even if the name is after the person, तो देखना ये फोर्स का यूनिट है, ये एनर्जी का यूनिट है, लेकिन but symbol for the unit named after a person should be in the capital letters. That means मैं कितना फोर्स लगा रहा हूं, अगर मैं इसे सिंबल से रिप्रेजेंट करने की कोशिश कर रहा हूं तो वो बन जाएगा F is equal to 2 newton. वो कितना बन जाएगा, F is equal to 2 newton, अगर मुझे सिंबल यूज करना है। अगर मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ कि एनर्जी है, एनर्जी है, मैं बोल रहा हूँ कि 30 जूल्स एनर्जी, तो ये जो साइंटिस्ट के नेम है ना वो कैपिटल में होते हैं, ठीक है, लेकिन कहाँ पे मोस्टली इक्वेशन में या फिर आंसर में, सेंटेंस स्ट्रक्चर में वो स्मॉल लेटर से ही यूज किए जाएंगे।
ठीक है। Symbols for the units do not take plural form for plural form. So यहाँ पे एग्जांपल देखना, for example force of 20 newton, हम उसे नहीं लिखते कि फोर्स ऑफ 20 न्यूटन एनएस, ठीक है। तो यहाँ पे उसे सिर्फ 20 न्यूटन ही लिखना है, 20 न्यूटन ऐसा मुझे बोलना नहीं है। फोर्स कितना लगा रहा हूं मैं, 20 न्यूटन का फोर्स लगा रहा हूं, ठीक है। सो हम यहाँ पे उसका प्लूरल फॉर्म नहीं यूज करते। Symbols for units do not contain any full stops at the end of recommended letter. That is example 25 kg. 25 kg को मुझे कुछ इस तरह से लिखना है, लेकिन हमें बहुत बार आदत होती है शॉर्ट फॉर्म है बोल के हम क्या करते हैं बेटा, उसे लिख देते केजी डॉट, लेकिन ये गलत चीज है, लेकिन ये गलत चीज है। यूनिट लिखने के बाद फुल स्टॉप मुझे देना नहीं है, यूनिट लिखने के बाद फुल स्टॉप मुझे देना नहीं है यहाँ पे। Okay, the unit of physical quantities in the numerator and denominator should be written as one ratio. Okay, तो यहाँ पे एग्जांपल देखना, एक्सेलरेशन को हमने क्या लिखा है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर और metre into second raise to minus two, metre into second raise to minus two. So this is the unit of the acceleration, लेकिन मैं उसको इस तरह से नहीं लिखूंगा, मीटर पर सेकेंड पर सेकेंड। ओके, ठीक है, ये गलत चीज है, ये गलत चीज है। तो देखना एक्सेलरेशन क्या होता है, change in velocity divided by change in time. अब अगर मैं इसका यूनिट लिखूं तो वो कितना बनेगा, metre per second divided by second, ठीक है। लेकिन एक्चुअली हम इसे इस तरह से नहीं लिख सकते, ये समझने के लिए ठीक है, ये गलत तरीका है, इसे मुझे लिखना ही पड़ेगा कुछ इस हिसाब से, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर या फिर metre into second raise to minus two. Okay, clear, ठीक है बच्चा लोग। Next, use of combination of units and symbols for units is avoided when physical quantity is expressed by combination of two. तो देखना क्या कर रहे हैं हम, use of combination of units and symbol. तो कॉम्बिनेशन किसका किसका कर रहे हैं हम, units और सिंबल का कॉम्बिनेशन हम अवॉइड करते हैं। एग्जाम्पल दिया है यहाँ पे, मैंने क्या लिखा है, joules per KG per kelvin. Okay, joules per KG per kelvin, it is the correct way of representation. मैं इसको इस तरह से नहीं लिख सकता। जूल मतलब ये क्या है बेटा, तो ये मेरा यूनिट है और इस यूनिट का सिंबल कैपिटल जी है, तो मुझे सिंबल यूज करने, मुझे units नहीं यूज करने। ओके, ठीक है। A prefix symbol is used before the symbol of unit. जैसे अभी हमने देखा था नंबर ऑफ प्रेफिक्सेस, अलग-अलग प्रेफिक्सेस देखे थे, तो वही वाला फिर से 2 एम्पियर, 2 मिली एम्पियर, ठीक है। तो मैं इसे लिख सकता हूँ 2 into ten to the power minus three ampere. तो ये वही वाला पॉइंट है जो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है।
Space और hyphen must be introduced while indicating multiplication of two units. Okay, meter per second should be written as meter into second raised to minus one और meter dash second raised to minus one. लेकिन देखना यहाँ पे metre second raise to minus one तो स्पेस है, हम ये बहुत बार भूल जाते हैं बेटा, दो यूनिट के बीच में स्पेस है या फिर एक लाइन है, ये लाइन भी हम यूज कर सकते हैं। ओके ठीक है, लेकिन हम इसको इस तरह से नहीं यूज कर सकते। क्यों? क्योंकि मैं इसको प्रेफिक्स बोल के यूज कर सकता हूं। प्रेफिक्स, ये प्रेफिक्स है तो ये कितना बन जाएगा? मिली सेकेंड। ये कितना बन जाएगा बेटा? मिली सेकेंड। समझ में आ रहा है? ओके ठीक है, ये क्या बन जाएगा मेरा? मिली सेकेंड। तो ये वाला चीज भी हमेशा याद रखना, जब आप नोट्स लिखते हो, रनिंग नोट्स लिखते हो, तो इन सारी चीजों को आपको ध्यान में रखना है और इसको अच्छी तरह से समझना है। Okay, so these are the different conventions which we are going to use in the physics या फिर केमिस्ट्री, जहां जहां पे भी यूनिट आएगा हम वहां पे ये वाले कन्वेंशंस यूज करेंगे। Okay, now the next part is the measurement. अब हम थोड़ा सा measurement करेंगे, measurement of length, measurement of mass और measurement ऑफ टाइम। तो देखना यहाँ पे सिर्फ एक मेथड है, measurement for the large distance, that is parallax method. बाकी measurement के लिए आप लोग टेक्स्ट बुक के चैप्टर के एंड में आपको एक पेज दिया गया है जो कि सिर्फ आप एक बार रीड कर लो, क्योंकि हर एक फंडामेंटल क्वांटिटी का वहां पे डेफिनेशन दिया गया है, किस तरह से हर एक फंडामेंटल क्वांटिटी को डिफाइन किया गया है। तो अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है यहाँ पे? Parallax method. ओके, तो अब सबसे पहले समझ लेना कि पैरालैक्स क्या होता है। तो इसके लिए एक सिंपल वाला एक्सपेरिमेंट करते हैं, ठीक। तो एक काम करना, एक हाथ लेना, ठीक है, ये वाला हाथ लेना और ये अपने आंख के सामने रखना और एक आंख बंद कर देना, ठीक है। सपोज करना कि मैंने राइट वाला बंद किया है तो आपको हाथ की पोजीशन मिलेगी, ठीक। उसके बाद उसे ओपन करना, फिर लेफ्ट वाला बंद कर देना। लेफ्ट वाला बंद करने के बाद आपको हाथ की पोजीशन दिखेगी, ठीक है। अब देखना, जब आप पहली बार देख रहे थे तो आपको हाथ की पोजीशन यहाँ पे कहीं भी मिली होगी, ठीक। आप दैट मीन्स मैंने एक आंख बंद की थी और एक आंख ओपन रखा था, ठीक है। सपोज करना कि लेफ्ट और राइट वाला कॉम्बिनेशन है, सबसे पहले मैंने लेफ्ट वाला ओपन रखा था, राइट वाला बंद किया था, तो मुझे पोजीशन इस तरह से मिले। उसके बाद मैंने लेफ्ट वाला बंद किया और राइट वाला ओपन किया, तो आप लोगों को यहाँ पे आपका हैंड जो है बैकग्राउंड में शिफ्ट हुए, होता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। जब आप उसे देखते हो बंद करके, आंख बंद करके, तो आप लोगों को हाथ एक पहले कुछ यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, उसके बाद यहाँ पे दिखाई देता है, ठीक है। समझ में आ रहा है? तो मतलब यहाँ पे देखना, हाथ तो एक ही था लेकिन हमने ऑब्जर्वेशन अलग-अलग जगह से लिए थे। एक मैंने राइट आंख से लिया था, एक लेफ्ट आंख से लिया था। इसके वजह से क्या हुआ, मेरे हाथ की पोजीशन चेंज हो गई और उन दोनों के बीच में एक डिस्टेंस मिला और इसे ही कहा जाता है पैरेलैक्स। इसे ही कहा जाता है पैरेलैक्स। तो सबसे पहले ये चीज समझ लेना, पैरेलैक्स क्या था। तो सिंपल वाला एक्सपेरिमेंट करना था। क्या करना था, हाथ रखो सामने, एक आंख बंद करना और हाथ का पोजीशन नोट कर लेना, उसके बाद दूसरा वाला बंद करना और हाथ का पोजीशन नोट कर लेना। तो आपको यहाँ पे समझ में आएगा कि आपका जो हैंड है फर्स्ट ऑब्जर्वेशन में एक जगह पे दिखाई दे रहा है और सेकंड ऑब्जर्वेशन में थोड़ा सा शिफ्टेड दिखाई दे रहा है। ये जो शिफ्ट होता है ना, तो इसे कहा जाता है पैरेलैक्स। ठीक, तो अब देखना लार्ज डिस्टेंस, अब लार्ज डिस्टेंस मतलब अगर मुझे यहाँ पे बैठ के सन, सन के बीच की दूरी मेजर करनी है तो बेटा मेरे पास उतना बड़ा स्केल तो है नहीं कि मैं यहाँ पे लगा के वहां पे लगा के चेक कर दूं, ठीक है, this is not practical possible. तो लार्ज डिस्टेंस मेजर करने के लिए हम पैरेलैक्स मेथड का यूज करते हैं और distance between the two eyes जो होता है ना उसे ही पैरेलैक्स कहा जाता है। तो देखना आप, अगर मुझे सन का भी डिस्टेंस मेजर करना है यहाँ से, तो पॉसिबल तो है नहीं कि मैं यहाँ से देखूं यहाँ से देखूं। अगर मैं सन को देख रहा हूं तो मुझे वो पैरेलैक्स नहीं दिखाई देगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, तो देखना इसके लिए हम कुछ इस तरह से सिस्टम बनाएंगे। एक ऑब्जर्वर मेरा यहाँ पे है, दूसरा ऑब्जर्वर मेरा यहाँ पे। ओके, सपोज करना कि ऑब्जर्वर ए ऑब्जर्वर बी, अब और जो मेरा सन है यहाँ पे कहीं पे है, जो मेरा सन है यहाँ पे कहीं पे है। अब ये ऑब्जर्वेशन लेगा यहाँ से और दूसरा ऑब्जर्वेशन लेगा यहाँ से। अब इन दोनों के बीच में मुझे डिस्टेंस पता है, yes I can measure this distance, ये वाला डिस्टेंस मैं मेजर कर सकता हूँ। ये डिस्टेंस क्या है, तो ये तो मेरा डायमीटर हो जाएगा अर्थ का। ओके, तो ये वाला तो मुझे पता हो जाएगा डिस्टेंस। ठीक, सपोज करना कि ये जो डिस्टेंस है ये डिस्टेंस है B, that is distance between A and B point. अब अगर मैं इनको ज्वाइन कर दूं, ठीक है, कुछ इस तरह से अगर मैं इनको ज्वाइन कर दूं, ए से एस तक और बी से एस तक, तो यहां पे क्या हो रहा है, ये सन इन दो ऑब्जर्वर के साथ एक एंगल बना रहा है। ठीक है, ये जो सन है इन दो ऑब्जर्वर के साथ एक एंगल बना रहा है। ठीक है, सपोज करना दैट एंगल इज थीटा, और इस एंगल को कहा जाता है पैरेलैक्स एंगल। इस एंगल को क्या कहा जाएगा, पैरेलैक्स एंगल।
ठीक, दो ऑब्जर्वर है, दो अलग अलग पोजीशन से उसको ऑब्जर्व करने की कोशिश कर रहे हैं, तो सन इन दोनों के साथ एक एंगल बना रहा है and that angle is going to be theta. Okay, वो एंगल बन जाएगा मेरा थीटा। किसी को डाउट बेटा इसमें समझ में आ रहा है? अब देखना, तो ये बोलेगा कि यहाँ से ये वाला डिस्टेंस मेरा डी है, ठीक, ये डिस्टेंस डी, अगर ये एक ही जगह पे है तो ये भी डिस्टेंस डी होना चाहिए, ठीक। अगर मैं रेशो लेने की कोशिश करूँ, एक चीज याद रखना, अगर मैं इस डिस्टेंस बी और डी का रेशो लेने की कोशिश करूँ, ये तो बहुत दूर है ना, ये तो बहुत बड़ा है, ये तो बहुत बड़ा है। चलो अर्थ का रेडियस या फिर डायमीटर मेरा छोटा है compare to the distance between the sun and earth, ठीक। अगर मैं इन दोनों का रेशियो लेने की कोशिश करूँ तो ये रेशियो मेरा बहुत ही इत्तू सा हो जाएगा, छोटा सा, less than one, very very less than one, very very less than one. अगर ऐसा हो, दैट मीन्स अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है तो यहाँ पे जो एंगल है, यहाँ पे जो एंगल है ना, theta is going to be very small. Theta क्या होगा मेरा यहाँ पे, बहुत ही कम होगा। थीटा यहाँ पे क्या बनेगा बेटा मेरा, बहुत ही कम बनेगा, ठीक है। तो अगर थीटा मेरा कम हो, अगर थीटा मेरा कम हो तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ theta is equal to B by D, theta is equal to B by D. Okay, अगर मुझे ये एंगल थीटा मिल गया तो मुझे ये डिस्टेंस मिल जाएगा theta, that will be equal to B divided by theta, that will be equal to B divided by theta. अब ऐसा क्यों, ऐसा क्यों? देखना थीटा बहुत कम है, थीटा बहुत छोटा है, थीटा छोटा होने की वजह से एक्चुअल में ये क्या होता है, sine theta can be written as nearly equal to theta, sine theta can be written as nearly equal to theta. अब देखना थीटा बहुत छोटा है, इसका मतलब क्या है, यहाँ से ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट ऑलमोस्ट सेम है, ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट ऑलमोस्ट क्या है, सेम है। तो साइन थीटा अगर देखा जाए इस ट्रायंगल में, देखना साइन थीटा इस ट्रायंगल में देखा जाए तो opposite side divided by hypotenuse, opposite side divided by hypotenuse. अब ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट बहुत नजदीक रहेगा, इसके लिए मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ theta is equal to B by D, theta is equal to B by D. और इस तरह से मैं लार्ज डिस्टेंस यहाँ पे मेजर कर सकता हूँ। समझ में आ रहा है मुझे क्या करना है? अगर लार्ज डिस्टेंस मेजर करना है तो मुझे ये वाला फॉर्मूला याद रखना है। थीटा बहुत छोटा है, सर मुझे तो ये समझ भी नहीं आ रहा, थीटा बहुत छोटा है तो हम डायरेक्टली बी बाई डी कैसे ले सकते हैं? तो सिंपल वाली चीज है, अगर थीटा छोटा रहेगा ना तो ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट एक ही जगह पे आ जाएँगे। तो मैं इसको एक्चुअल में देखा जाए तो इसको राइट एंगल ट्रायंगल कंसीडर कर सकता हूँ।
अगर ये राइट एंगल ट्रायंगल हो रहा है और ये हाइपोटेनियस बन रहा है तो साइन थीटा देखना, साइन थीटा क्या बनेगा, opposite side divided by hypotenuse. Sine theta क्या बनेगा, opposite side divided by hypotenuse. Okay, तो वो बन जाएगा मेरा d, theta is equal to B by D, theta is equal to B by D, so D is equal to B by theta. तो इस तरह से हम डिस्टेंस मेजर कर सकते हैं, इस तरह से हम डिस्टेंस मेजर कर सकते हैं। ओके बेटा, क्लियर? चलो फिर आगे बढ़ते हैं। तो एक सिंपल वाला क्वेश्चन करेंगे। A star is 5.5 light years away from the earth, ठीक है। How much parallax in arcsec, how much parallax in arcsec will it be subtended when viewed from two opposite points along the orbit of the earth? दो अलग-अलग पॉइंट से अगर मैं उसको देखने की कोशिश कर रहा हूं तो कितना पैरालैक्स बनेगा, और वो रहेगा arc sec, arc second. Arc sec का मतलब होता है आर्क सेकेंड। ओके, ठीक है। और एक चीज यहाँ पे क्या दिया गया है, लाइट ईयर्स। ओके, तो कुछ चीजें समझ लेना बेटा। Two opposite points along the orbit of the earth, तो हमें तो पता है कि अगर अर्थ रोटेट हो रहा है तो उसका एक ऑर्बिट रहेगा कुछ इस तरह से। सपोज करना कि अर्थ रोटेट हो रहा है, ये उसका ऑर्बिट है, तो दो अपोजिट पॉइंट होंगे मेरे पास, ये वाला एक पॉइंट और ये वाला एक पॉइंट। ओके, ठीक है। और यहाँ से हम इस स्टार को देखने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक, इस स्टार को हम यहाँ से देखने की कोशिश कर रहे हैं। अब देखना यहाँ पे मुझे कुछ चीजें चाहिए होती है, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट और लाइट ईयर, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट और लाइट ईयर। तो देखना वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, अब ये एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट क्या होता है, तो ये एस्ट्रोनॉट यूज करते हैं बेटा, आ, ये this is the mean distance. Astronomical unit is nothing but the mean distance between the centre of earth and sun. Astronomical unit का मतलब क्या होता है, ये क्या है, तो ये होगा मेरा mean distance between the centre of earth and sun. एक चीज याद रखना, अर्थ एंड सन, सन के बीच और अर्थ के बीच के, सॉरी दोनों के सेंटर के बीच की जो दूरी होती है ना, उसे कहा जाता है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, और उसकी वैल्यू रहेगी 1.496 into ten to the power 11 metre. 1.496 into ten to the power 11 metre. Okay, ठीक है। तो ये होता है मेरा एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। एक्चुअली देखा जाए ना तो यहाँ से यहाँ पे अपना सन है, यहाँ पे इसमें अर्थ ऑर्बिट कर रहा है अपना, और यहाँ पे मुझे कोई तो स्टार देखना है, ठीक, समझ में आ रहा है।
तो ये स्टार है, तो एक काम कर लेता हूँ, यहाँ पे सन लिख देता हूँ, ये स्टार रहेगा एस। और देखना अर्थ मेरा यहाँ पे या फिर इस डायरेक्शन में रहेगा या अर्थ मेरा रोटेट कर रहा होगा, ये मेरा अर्थ रोटेट कर रहा होगा। तो हमने एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट को डिफाइन किया है। ये क्या है बेटा, mean distance between the centre of earth and sun. यहाँ पे सन है, यहाँ पे अर्थ है, तो इन दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना होना चाहिए, वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। इन दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना होना चाहिए, वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। सिमिलरली यहाँ पे सन है, कुछ देर के बाद अर्थ मेरा यहाँ पे आ जाएगा, तो यहाँ पे भी डिस्टेंस कितना होना चाहिए, वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। मतलब इन दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना बना, अगर मैं इसको पॉइंट ए और इसको पॉइंट बी बोल देता हूं तो डिस्टेंस बिटवीन ए बी कितना बना, distance between A B, okay, distance between A B कितना बन रहा है, तो that is going to be two astronomical unit. मैं उसको एसआई सिस्टम में कन्वर्ट कर सकता हूँ, यहाँ पे कन्वर्जन फैक्टर है, that is two into ten to the power, sorry not ten to the power, two into one point four nine six into ten to the power eleven metre. Okay, ठीक है, तो ये डिस्टेंस बना ए बी। अब मुझे यहाँ पे क्या निकालना है और, तो a star is 5.5 light years away from the earth. ये अर्थ से देखना, अर्थ आइदर अर्थ मेरा यहाँ पे रहेगा या फिर यहाँ पे रहेगा। यहां से ये जो डिस्टेंस है ना बेटा, ये वाला डिस्टेंस दिया गया है मुझे, ये डिस्टेंस कितना दिया है, तो वो दिया है मुझे 5.5 लाइट ईयर्स। ये कितना दिया गया है मुझे, 5.5 लाइट ईयर्स। अब लाइट ईयर ये भी तो कुछ नई चीज है, तो लाइट ईयर और मीटर में कन्वर्जन क्या है, तो इसको भी याद रखना है। One light year, one light year is equal to 9.46 into ten to the power 15 metre. ये सारी चीजें हमारे टेक्स्ट बुक में दी गई है, कुछ आप लोगों को मैं नया नहीं पढ़ा रहा यहाँ पे, ये सारी चीजें अपने टेक्स्ट बुक में है, समझ लेना। ओके, वन लाइट ईयर, ये वैल्यू मुझे याद रखनी है, ये वैल्यू मुझे याद रखनी है। वन लाइट ईयर का फॉर्मूला कितना है, 9.46 into ten to the power 15 metre. तो मुझे यहाँ पे क्या पूछा गया है, how much parallax in r second will it subtend. तो एक्चुअली यहाँ पे मुझे पूछा गया है एंगल। क्या पूछा गया है, एंगल। अभी हमारे पास एक्सप्रेशन था theta is equal to, sorry d is equal to b by theta. So theta is equal to b by d. B क्या होता है, तो पैरेलैक्स वाला डिस्टेंस रहेगा, ये डिस्टेंस है तो ये डिस्टेंस बनेगा टू ए यू, और distance between the observer and object तो वो कितना है मेरे पास 5.5 light years, 5.5 light years. Okay, तो सारी चीजें आप यहाँ पे पुट कर देना, two into one point four nine six into ten to the power eleven divided by five point five into ten to the power, sorry nine point four six into ten to the power fifteen metre. तो अब मुझे इसे सॉल्व करना पड़ेगा, अब मुझे इसे सॉल्व करना पड़ेगा। ये मुझे आंसर मिलेगा 5.7, लेट मी चेक, 5 पॉइंट, कैलकुलेशन है, करना पड़ेगा हमें। तो ये अराउंड मुझे मिल जाएगा 5.76 into seven five into ten to the power minus six, और ये आंसर मुझे मिल जाएगा रेडियन में। एंगल है बेटा, ये टू डी वाला एंगल है तो ये रेडियन में रहेगा, लेकिन मुझे आंसर किसमें पूछा है? आर्क सेकेंड। मुझे आंसर किसमें पूछा गया है? तो मुझे आंसर पूछा गया है आर्क सेकेंड। अगर मुझे आंसर आर्क सेकेंड में निकालना है तो यहाँ पे एक मल्टीप्लाइंग फैक्टर लगाना पड़ेगा, तो वो कौन सा वाला फैक्टर है वो उसे समझ लेते हैं। एक चीज हमेशा याद रखना, pi radian is equal to 180 degree. हमेशा ये वाली चीज याद रखना, pi radian is equal to 180 degree. तो मैं यहाँ से एक रेडियन की वैल्यू निकाल सकता हूँ, ठीक है। हमें अभी तक डिग्री में एंगल पता थे, अब हम एंगल मेजर करेंगे रेडियन में, क्योंकि एसआई यूनिट है वो, ठीक है। Degree is not the SI unit, radian is the SI unit, तो उसी का यूज करना है। तो ये कन्वर्जन फैक्टर है इन दोनों के बीच में। तो मैं यहाँ से 1 रेडियन की वैल्यू निकाल सकता हूँ। 1 radian is equal to 180 divided by pi. तो पाई की वैल्यू होती है 3.14, पाई की वैल्यू रहेगी 3.14। अगर पाई की वैल्यू 3.14 है तो मैं यहाँ पे आंसर निकाल सकता हूँ। So that is going to be 57.32, 57.32। तो one radian, one radian is equal to 57.32 degree, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो सिमिलरली मैं यहाँ से 1 डिग्री का भी रिलेशन निकाल सकता हूँ। 1 डिग्री इसे अगर मैं उल्टा कर दूँ तो वो हो जाएगा पाई बाय 180, ये होता है 3.14 डिवाइडेड बाय 180, तो यह आंसर आ जाएगा मेरे पास 3.14 divided by 180, so that is going to be 0.01744, 0.01744। मैं इसे पावर के टर्म्स में भी लिख सकता हूँ। सो ये आ जाएगा 1.744 into ten to the power minus two radian. याद रखना pi radian is equal to 180 degree, degree is not the SI unit, सारी चीजें मुझे एसआई यूनिट में लेके आनी है, ओके, ठीक है। तो अब देखना यहाँ से और एक चीज भी मिलती है, 1 degree is nothing but the 1 minute, नाउ द नेक्स्ट, यहाँ पे याद रखना आप, और एक कन्वर्जन रहेगा अपने पास। 1 degree is nothing but the 60 minutes, 1 degree is nothing but the 60 minute, ये वाली चीज भी याद रखना। तो यहाँ पे मुझे 1 मिनट की वैल्यू मिल जाएगी, 1 मिनट की वैल्यू हो जाएगी 1 डिग्री डिवाइडेड बाय 60। तो 1 डिग्री की वैल्यू है अपने पास, रेडियन में देखा जाए तो 1.744 into ten to the power minus two divided by sixty, 1.744 तो मुझे कितना मिल जाएगा, तो देखना 1.744 डिवाइडेड बाय 60, तो ये मुझे मिलेगा 2.9 into ten to the power minus four radian, 2.9 into ten to the power minus four radian. Okay, ठीक है। तो ये कन्वर्जन फैक्टर है, तो इसी कन्वर्जन फैक्टर का यूज करना है। मुझे आंसर पूछा गया है, मुझे आंसर यहाँ पे पूछा गया है किसमें, तो मुझे पूछा गया है आर्क सेकंड में, मुझे पूछा गया है यहाँ पे आर्क सेकंड में। अब देखना हमने वहां पे मिनट का कन्वर्जन किया था, अब मुझे इसको सेकंड्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो ये कुछ इस तरह से रहेगा, ठीक है। तो 1 second is going to be कुछ इस तरह से, 1 मिनट डिवाइडेड बाय 60, तो 1 मिनट की वैल्यू है मेरे पास 2.9 into ten to the power minus four divided by sixty, two point nine into ten to the power minus four divided by sixty, तो ये बन जाएगा four point eight, four point eight three three into ten to the power minus four, four point eight three three into ten to the power minus four. Okay, power देख लेते बेटा फिर से, कहीं पे गलत किया है, 2.9 into ten to the power minus four, ठीक है, हाँ, तो ये पावर बनेगा अपना ten to the power minus six, यहाँ पे गलत हुआ था, four point eight three three into ten to the power minus six. तो अभी मुझे करना क्या है, आंसर निकालना है, आंसर रेडियन में है, मुझे आर्क सेकंड में पूछा गया है, तो मुझे अब यहाँ पे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, मुझे यहाँ पे अब मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। किस चीज से मल्टीप्लाई करना होगा, तो मुझे देखना ये वैल्यू 57.32, तो 1 रेडियन तो इसको अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं 5.75 into ten to the power minus six multiplied with वो वैल्यू कितनी थी अपने पास 57.32, 57.32 इंटू 60 इंटू 60। अगर मैं इस टर्म से इसे मल्टीप्लाई कर देता हूं तो मुझे आंसर मिल जाएगा यहाँ पे आर्क सेकंड में, ठीक है। तो ये आ जाएगा 1.18 के अराउंड, 1.18 के अराउंड। तो देखना ये थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन है जहां पे मुझे बहुत सारे कन्वर्जन फैक्टर पता होने चाहिए, ओके, ठीक है। तो हमने यहाँ पे उसे ऑब्टेन करने की कोशिश की है। सबसे पहले ये वाला रिलेशन याद रखना, पाई और 180, रेडियन और डिग्री में क्या रिलेशन है, वहां से मैंने 1 रेडियन की वैल्यू निकाल दी थी। 1 रेडियन की वैल्यू निकालने के बाद मुझे एक चीज पता है, 1 degree is equal to 60 minute होता है, तो मैंने वहां से 1 मिनट की वैल्यू निकाल ली रेडियन में। उसके बाद 1 मिनट 60 सेकेंड होता है, जहां से मैंने 1 सेकेंड की वैल्यू निकाल ली है रेडियन में, ओके, ठीक है। तो ये एक सिंपल, इसे मैं सिंपल नहीं कहूंगा, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन है स्टार्ट ऑफ द चैप्टर से ही, तो इसके ऊपर ज्यादा क्वेश्चन नहीं आते। सिर्फ एक चीज याद रखना, इतना इंटर कन्वर्जन मुझे पता नहीं होगा तो भी चलेगा, मुझे सिर्फ ये वाला फॉर्मूला पता होना चाहिए, ओके, ठीक है। इसके ऊपर क्वेश्चन है, इसके ऊपर बहुत रेयरली क्वेश्चन आता है, बहुत रेयरली। सिर्फ ये इंटर कन्वर्जन फैक्टर है जो कि मुझे पता होना चाहिए। Next, two moon are at a distance of 3.84 into 10 to the power 8 meter from the earth. If viewed from two diametrically opposite points on the earth, the angle subtended at the moon is 1 degree 54 minute. What is the diameter of the earth? हमें यहाँ पे अर्थ का डायमीटर पूछा गया है, ओके। तो अब यहाँ पे मुझे इंटर कन्वर्जन यूज करना पड़ेगा। देखना क्या क्या दिया है मुझे, ये वाली चीज दी गई है, ओके, ठीक है। तो फिर से देखना, two moon at a distance of 3.84 into ten to the power 8 metre from the earth, ठीक है, मुझे डिस्टेंस दिया गया है और एक एंगल दिया गया है, तो अब मुझे इसे कन्वर्ट करना पड़ेगा। मुझे अब इसे कन्वर्ट करना पड़ेगा किसमें, तो मुझे इसे रेडियन में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। 1 डिग्री 54 मिनट्स दिया गया है, तो अब ये डिग-, डिग्री है तो यहाँ पे मुझे ये वाला फैक्टर यूज करना पड़ेगा, ओके। तो मुझे इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 2.99 into ten to the power minus four, so that I will get the answer in radian. तो ये हो जाएगा अब देखना, 1 डिग्री मतलब 60 मिनट, 1 डिग्री मतलब 60 मिनट, और ऊपर से मुझे 54 मिनट्स भी दिए गए हैं, तो ये हो जाएगा one one four, 114 मिनट्स। ओके, ठीक है, 114 मिनट्स। तो अब मिनट का देखेंगे कन्वर्जन यहाँ पे किया था, तो ये वाला अब मुझे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। सो हमें यहाँ पे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 2.9 into ten to the power minus four से। तो ये मल्टीप्लाई करने के बाद मुझे वैल्यू मिल जाएगा 114 into 2.9, that is going to be 330.6 into ten to the power minus four. तो ये आ जाएगा 3.306 into ten to the power minus two. Okay, तो यह आंसर मुझे मिलेगा रेडियन में। अब मुझे क्या दिया गया है, तो डिस्टेंस दिया गया है, अर्थ से डिस्टेंस दिया गया है, तो डी की वैल्यू दी गई है, कैपिटल डी की वैल्यू दी गई है 3.84 into ten to the power eight. So theta is equal to B by D. B क्या था, तो अपना डायमीटर था, डी इज द डिस्टेंस था। अगर मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दूं तो मुझे आंसर मिल जाएगा 3.306 into ten to the power minus twelve, उसके बाद सॉरी माइनस टू, थीटा की थीटा की वैल्यू लिख ली मैंने, और डी की वैल्यू है 3.84 into ten to the power eight. देखना ये वैल्यूज, थीटा की वैल्यूज मैं यहाँ से ले रहा हूँ, अगर मैं इसे मल्टीप्लाई कर दूं तो ये आ जाएगा 12.69 ten to the power six, 12.69 ten to the power six. Okay, ठीक है, तो ये अपना आंसर रहेगा। तो डायरेक्टली यहाँ पे ये क्वेश्चन थोड़ा सा कन्वर्जन फैक्टर के ऊपर था। 1 डिग्री मतलब 60 मिनट, याद रखना, 1 डिग्री मतलब 60 minutes. Okay, now the next part is the measurement of mass. तो मेजरमेंट ऑफ मास हमें तो पता है कि किलोग्राम में मेजर किया जाता है, लेकिन जब मैं थोड़ा सा सब एटॉमिक पार्टिकल की तरफ चलता हूँ, सब एटॉमिक पार्टिकल मतलब कौन से बेटा, एटम्स, एटम में देखा जाए तो इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है। ओके, ठीक है, इन, इनके मासेस अगर देखे जाए तो बहुत ही कम होते हैं। मास ऑफ प्रोटॉन होता है मेरा 1.6 into ten to the power minus twenty seven K G, whereas mass of electron होता है मेरा, आ, three nine point one into ten to the power minus thirty one K G, कुछ इस तरह से। अब देखना माइनस थर्टी वन के जी माइनस ट्वेंटी सेवन के जी, ये बहुत ही छोटे मास है, हम उसको वेइंग मशीन पे रख के मेजर नहीं कर सकते। ठीक है, तो इसके लिए एक यूनिट यूज किया जाता है जिसे कहा जाता है A M U. Okay, sub atomic particle को मेजर करने के लिए एक यूनिट है, that is atomic mass unit, that is 1.6 into ten to the power minus twenty seven K G.
तो mostly mass of proton, mass of proton हम लेते हैं 1 AMU, okay, mass of proton हम लेते हैं 1 एएमयू अगर देखा जाए तो। अब 1 एएमयू क्या होता है, अप्रोक्सीमेट लिख रहा हूं, ठीक है। 1 एएमयू को डिफाइन किया जाता है कार्बन के आइसोटोप पे, that is one by twelfth mass of neutral carbon, neutral carbon C six twelve. तो 1 एएमयू कुछ इस तरह से होता है। तो मैं यहां से मास ऑफ सी सिक्स ट्वेल्व निकाल सकता हूं, मास ऑफ सी सिक्स ट्वेल्व, तो वो आ जाएगा 12 एएमयू, वो आ जाएगा 12 एएमयू। तो इतना याद रखना, सब एटॉमिक पार्टिकल को मेजर करने के लिए हम ये वाला यूनिट यूज करते हैं। ये मोस्टली, अ, न्यूक्लियर फिजिक्स में एटम्स और न्यूक्लियाई में हम यूज करेंगे, ओके, ठीक है। Next, measurement of time. Time को मेजर करने के लिए तो हमें पता है एक दिन मतलब क्या, one day is nothing but the 24 hours, okay, ठीक है। अ, 1 hour is nothing but 60 minutes, ठीक है, और एक minute is nothing but the 60 second. तो अगर मुझे इसे कन्वर्ट ही करना है एक दिन में तो ये कितना हो जाएगा बेटा, कितने सेकंड है मेरे पास, 24 आवर्स इंटू 60 मिनट इंटू 60 सेकंड, तो इतने सारे सेकंड्स है, ओके, ठीक है। ये तो हुआ क्लॉक का जो हम देखते हैं, एनालॉग रहेगा, डिजिटल रहेगा। लेकिन मुझे अगर करेक्टली टाइम मेजर करना हो तो मैं एटॉमिक क्लॉक यूज करता हूं, ठीक है। एटॉमिक क्लॉक जहां पे नंबर ऑफ वाइब्रेशंस मेजर किए जाते हैं, आ, वो जो एलिमेंट है जिसके वाइब्रेशंस मेजर करेंगे हम, वो होता है caesium, caesium atom, okay. Caesium के वाइब्रेशंस मेजर करके मैं एक्यूरेटली टाइम दे सकता हूं by using the atomic clock. हम डे टू डे लाइफ में एटॉमिक क्लॉक यूज नहीं करते, लेकिन अगर मुझे हाई प्रिसीजन हाई एक्यूरेसी चाहिए तो एटॉमिक क्लॉक का मुझे यूज करना पड़ेगा, ओके, ठीक है। नाउ तो देखना आज के लेक्चर में हमने क्या-क्या सीखा, हम उसे जल्दी जल्दी समराइज करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हमने फिजिकल क्वांटिटी क्या है वो सीखा, फिजिकल क्वांटिटीज। उसके बाद इन क्वांटिटीज के टाइप्स हमने देखे, fundamental and derived, fundamental and derived, okay, ठीक है। इनके हमने क्या देखे, फंडामेंटल units देखे और डिराइव्ड units भी देखे हमने। उसके बाद हमने सिस्टम देखे अलग-अलग। सिस्टम में देखा जाए तो हमने देखा था MKS system, CGS system, FPS system. अब हम कौन सा यूज करते हैं, तो बेटा हम यूज करते हैं एसआई सिस्टम। एसआई सिस्टम में हमने क्या देखा, तो एसआई सिस्टम में हमने 7 फंडामेंटल क्वांटिटीज और 2 सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज देखी, बराबर, ठीक है। उसके बाद हमने क्या देखा, तो हमने कन्वेंशंस देखे, कन्वेंशंस टू यूज SI system, convention to use SI system, okay, ठीक है, ये देखे हमने। उसके बाद हमने उसके पहले एसआई प्रीफिक्स देखे थे, ठीक है, और लास्ट में हमने देखा पैरेलैक्स मेथड जो कि इंपॉर्टेंट था। पैरेलैक्स क्या होता है, तो सिंपल वाला एक्सपेरिमेंट हमने किया था, ओके। तो ये सारी चीजें हमने आज के लेक्चर में देखी थी। आज का लेक्चर जो था बहुत ही बेसिक था। आप लोगों को लगेगा कि ऐसे न्यूमेरिकल्स आएँगे, नहीं बेटा, इस चैप्टर में से इसके ऊपर ज्यादा न्यूमेरिकल्स नहीं आते, सिर्फ हमें पैरेलैक्स मेथड क्या है वो पता होना चाहिए था, लाइट ईयर, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, इनके बारे में भी मुझे पता होना चाहिए था, तो इसीलिए हमने यहाँ पे ये सारी चीजें डिस्कस कर ली, ओके। तो आज आप लोगों के लिए होमवर्क क्या होगा, ठीक है, तो होमवर्क के लिए कुछ करना नहीं है, जो भी पीडीएफ आप लोगों को एज ए नोट्स मिलेगा वही एक बार लिखना है। You need to write PDF notes. आप लोगों को क्या करना है, इसका जो भी पीडीएफ मिलेगा ऐप के ऊपर उसके नोट्स आपको लिखने, एक बार आपको उसे लिखना पड़ेगा, तब जाके ये सारी चीजें समझ में आएँगी, ओके, ठीक है। तो ये था आज का अपना फंडामेंटल लेक्चर। आई होप आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आया हो, ठीक है। तो फिर अगले लेक्चर में मिलते हैं जहां पे हम बात करेंगे dimensions and dimension applications of the dimensional analysis. तब तक के लिए थैंक यू बेटा।